Welcome to my channel happy students. आज के इस वीडियो में हम फ्रांस में 1848 की क्रांति के कारण और प्रभाव क्या थे उसके आंसर को देखेंगे। यह क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो का एंड तक जरूर देखें। इसका जो कारण था 1848 की क्रांति का, फर्स्ट जो कारण इसका होगा वो है यूरोप में 1830 के दशक में बड़ी आर्थिक कठिनाई के वर्ष थे। ठीक है, 1830 के दशक में क्या था, यूरोप में काफ़ी आर्थिक कठिनाई आई थी, जिसके कारण 1848 में भी भोजन की कमी और बड़े पैमाने पर बेरोजगारी थी। इसलिए क्या था, 1848 में भी भोजन की कमी और बड़े पैमाने पर बेरोजगारी थी, लोगों को काम नहीं मिल रहा था। इसके परिणाम स्वरूप पेरिस की जनता ने प्रदर्शन किया, बैरिकेड्स लगा दिए गए, जिसके कारण क्या हुआ था, पेरिस की जो जनता थी उन्होंने क्या करना शुरू किया, प्रदर्शन करना शुरू कर दिया, बैरिकेड्स जो थे वो लगा दिए गए और इसका परिणाम यह हुआ कि लुई फिलिप ने राजगद्दी छोड़ दी थी। ठीक है, 1848 की क्रांति के कारण लुई फिलिप ने राजगद्दी छोड़ दी, फ्रांस एक गणतंत्र बन गया। 21 वर्ष से ऊपर के सभी वयस्क पुरुषों को मताधिकार दिया गया। ठीक है, यानी जिसका 21 वर्ष हो गया है वे लोग क्या कर सकते हैं, वोट देने का अधिकार उनको दे दिया गया, काम करने का अधिकार की गारंटी दी गई। पांचवा जो पॉइंट है वो रोजगार उपलब्ध कराने हेतु राष्ट्रीय कार्यशालाएं स्थापित की गई। ठीक है, जो सरकारी कुछ कार्यशालाएं शुरू की गई जिसमें रोजगार उपलब्ध कराया गया। इस प्रकार फ्रांस में एक और क्रांति हुई जिसने सरकार को राजशाही से गणतंत्र में बदल दिया। ठीक है, इस क्रांति से क्या हुआ, जो France ki kranti में जो तानाशाही राजशाही शासन व्यवस्था थी उसको गणतंत्र में बदल दिया। यही इस क्रांति का सबसे मुख्य विशेषता है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। धन्यवाद।